नमस्कार साथियों, धोरा क्लासेज और Today Talk परिवार में आप सभी का स्वागत है। तो आज वनरक्षक के जो एडमिट कार्ड है वो जारी हो, हो जाने की पूरी संभावना है। तो अभी हम पहले वेबसाइट पे चेक कर लेते हैं कि अभी तक जारी हुए हैं या नहीं हुए हैं, कब तक जारी होंगे और किस प्रकार से आप एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। दो तरीके हैं जिससे आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, दोनों के बारे में इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। साथियों, कुछ बच्चों को दिक्कत हो रही है एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में, उसको लेकर भी हम थोड़ी बात करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो आपको क्या करना है, एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको अपने मोबाइल के ब्राउजर में जाना है, क्रोम ब्राउजर में, और उसमें सर्च करना है R S M S S B, जैसा कि आपके सामने ये लिखा हुआ है। जैसे ही आप R S M S S B search करोगे तो आपके यहाँ नीचे देखिए बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे R S M S S B के, और यहीं पर आपको मिल जाएगा एडमिट कार्ड, ठीक है। और इस एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने एक जो नया पेज है वो ओपन हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर जो नया पेज है वो ओपन हो गया है। अभी मैं बात करूं तो फॉरेस्टर फॉरेस्टर जो है उसके एडमिट कार्ड यहां पर शो कर रहा है, direct recruitment of forester and forest guard. इसमें जो फॉरेस्टर है उसका जो एडमिट कार्ड है वो अभी आप डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन फॉरेस्ट गार्ड की अगर मैं बात करूं तो ये आज के दिन में मतलब शाम तक जो है एडमिट कार्ड आने की पूरी पॉसिबिलिटी है, रिलीज हो जाएंगे। लेकिन डाउनलोड करने में आपको बार बार इश्यू आता है तो आप कुछ ना कुछ मिस्टेक कर रहे हो, उसके बारे में भी मैं आपको बता दूंगा। अब जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहां पर हमारे सामने कुछ ऑप्शन आते हैं। एक तो व्यू एप्लीकेशन, हम एप्लीकेशन को चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। गेट एडमिट कार्ड पे क्लिक करके हम अपना एडमिट कार्ड जो है प्राप्त कर सकते हैं। और यहां पर वैकेंसी की जो डिटेल है वो हमें शो की गई है, हालांकि इसमें अपडेटेड डिटेल नहीं दी गई है। अब जैसे ही हम गेट एडमिट कार्ड वाले लिंक पे क्लिक करेंगे तो यहां पर हमारे सामने जो एडमिट कार्ड का विंडो है वो ओपन हो जाएगा। अब यहां पर मैं बात करूं तो सबसे पहले तो आप मेंस का एग्जाम दे रहे हो, तो ये जो प्री एग्जाम है इसकी जगह आपको क्या करना पड़ेगा, इसकी जगह आपको मेन एग्जाम करना पड़ेगा, क्योंकि फॉरेस्टर और फॉरेस्ट गार्ड में प्री एग्जाम नहीं है, सीधा मेन एग्जाम है। इसके बाद में यहां पर आपको एप्लीकेशन नंबर डालना है। एप्लीकेशन नंबर जब आपने फॉर्म भरा था तो प्रिंट आउट आपने लिया होगा, उस पर मिल जाएगा। साथ ही आपके पास मैसेज आता है, ईमेल आता है, वहां पर भी आपको एप्लीकेशन नंबर आसानी से मिल जाता है। और एसएसओ आईडी के माध्यम से जब आप एसएसओ आईडी में आप इंटर करते हो तो वहां भी रिक्रूटमेंट के अंदर आपको मिल जाएगा एप्लीकेशन नंबर और आपकी जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसका व्यू आप देख सकते हो। और इसके बाद में यहाँ डेट ऑफ बर्थ आपको सेलेक्ट करना है और उसके बाद में ये जो कैप्चा है ये आपको इसमें इंटर करना है, ठीक है। और इसके बाद में आपको गेट एडमिट कार्ड पे क्लिक करना है। तो ऐसे में आप डायरेक्ट जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हैं। अब दूसरे माध्यम की अगर मैं बात करूं तो आप दूसरा माध्यम ये है कि आप सीधा एसएसओ आईडी में लॉगिन करोगे और लॉगिन करके आप स्टेट रिक्रूटमेंट पोर्टल वहां पर बना हुआ है उसमें जाओगे तो वहां से भी सीधा आपको इसी पेज पे डायरेक्ट किया जाएगा। और इसके बाद मैं बात करूं तो आपको सेम ही प्रोसेस करना है, एप्लीकेशन नंबर लगाना है, डीओबी लगाना है और उसके बाद में कैप्चा लगाना है और उसके बाद में आप जो है अपना एडमिट कार्ड आसानी से देख पाओगे। अब दो बातें आपको ध्यान से समझना है, अगर आप आपको रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं मिल रहा है या डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप सबसे पहला काम करो एसएसओ आईडी में लॉगिन करने का। एसएसओ आईडी में पासवर्ड नहीं मिल रहा है तो आप पासवर्ड रीसेट कर लो। अगर एसएसओ आईडी में यूजर नेम भूल गए हो तो यूजर नेम रीसेट कर लो, क्योंकि वहां पर आपके पास में दो तीन ऑप्शन होते हैं। तो आसानी से तसल्ली से बैठकर आप काम करोगे तो आप एसएसओ आईडी में लॉगिन कर लोगे और लॉगिन करने के बाद में आपके सामने एप्लीकेशन आ जाएगी और एप्लीकेशन जब आप व्यू करोगे तो आपको वहां पर रजिस्ट्रेशन नंबर, डीओबी सब कुछ वहां पर आपको मिल जाएगा। तो कोई आपको परेशानी नहीं होगी एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने में, ठीक है। तो उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई है, तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और अब तक आपने धोरा क्लासेज के क्रैश कॉम्बो में पार्टिसिपेट नहीं किया है तो धोरा क्लासेज की एप्लीकेशन पर जरूर आप क्रैश कॉम्बो के अंदर पार्टिसिपेट कीजिएगा। हंड्रेड परसेंट तैयारी के लिए और सफलता को सुनिश्चित करने के लिए बड़ा महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए क्रैश कॉम्बो चल रहा है। तो उसका लिंक मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप चेकआउट कर लीजिएगा, जरूर विजिट कीजिएगा, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए। ओके, थैंक यू, धन्यवाद, राम राम सा, खमा गणी।